लेकिन एक बात हमें याद रखनी है कि बनाने के बाद Deploy जरूर करना अपने प्रोजेक्ट्स को, क्योंकि वही आपकी प्रोजेक्ट की वैल्यूज को 10-20 टाइम्स बढ़ा रहे होते हैं यार आपके Resume के अंदर। इसके अलावा सीएसएस भी आप लोग सीख जाओगे, अगर सीएसएस के अंदर थोड़े कच्चे हो तो बहुत ही कमाल का सीएसएस भी इस वीडियो के अंदर सिखा रखा है। और अगर आप लोगों ने कोई ऐसा प्रोजेक्ट बनाया हुआ है जिसके ऊपर यूजर्स आ रखे हैं तो, तो वो कमाल की चीज आती है। हे व्हाट्स अप गाइस, अनुज और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ सिक्स काफी unique web development project ideas. ये बिगनर और इंटरमीडिएट लेवल के हैं, इनको आप एक हफ्ते में बना सकते हो और उसके बाद आपके Resume के अंदर चार चांद लगा रहे होंगे ये। आपको मैं बताऊंगा कहां कहां से बनाना है, इनको कैसे बनाना है, पूरे Resources मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। और इसके साथ ही आप लोग देखोगे कि आपके पास मल्टीपल project ideas होंगे जिनकी हेल्प से रिक्रूटर्स आप लोगों के Resume को शॉर्टलिस्ट कर रहे होंगे। तो बिना टाइम को वेस्ट किए बात करते हैं पहले प्रोजेक्ट आइडिया की। प्रोजेक्ट है Tic-Tac-Toe या फिर Sudoku solver. Tic-Tac-Toe हमने गेम खेला हुआ है, ठीक है, जीरो कांटा वाला हमारी कॉपी के पीछे गेम होता था, इसको आप लोग बना सकते हो। Basic C S S, H T M L, JavaScript की हेल्प से आप लोग Tic-Tac-Toe का गेम बना सकते हो। मैं लेकिन यहाँ पर रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा सा रिएक्ट सीखो, ठीक है। Web development में अगर आप लोग मूव कर रहे हो तो रिएक्ट सीख के आगे बढ़ो, क्योंकि रिएक्ट एक बहुत ही डिमांडिंग टेक्नोलॉजी है। अगर आप लोगों को रिएक्ट आती है तो आप लोग एक कमाल के वेब डेवलपर बनोगे। मल्टीपल कंपनीज को रिक्वायरमेंट होती है रिएक्ट डेवलपर्स की, तो यहाँ पर रिएक्ट सीखो। और जो मैं आप लोगों को रिसोर्स बताने वाला हूँ ना Tic-Tac-Toe गेम बनाने के लिए, ये रिएक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर है। तो ये बेसिकली ट्यूटोरियल है, इसके अंदर आप लोग रिएक्ट तो सीखोगे, इसके साथ साथ आप लोग अपना Tic-Tac-Toe का गेम बनाना भी सीख जाओगे। यह पूरा का पूरा ट्यूटोरियल आप लोगों को बेसिक से लेकर एडवांस लेवल के रिएक्ट कंसेप्ट सिखा देगा और उसके बाद आप लोगों के पास कुछ ऐसी आउटपुट होगी जहां पे आप लोग ऐसे Tic-Tac-Toe खेल रहे होगे। इसके अलावा हम बात कर रहे थे Sudoku सॉल्वर की, राइट। तो ये एक बहुत अच्छा रिसोर्स है यहाँ पे, इसकी हेल्प से आप लोग Sudoku सॉल्वर वाला गेम भी बनाना सीख सकते हो रिएक्ट के अंदर ही। इसके बाद अगर आप लोगों को थोड़ा और चैलेंजिंग जाना है तो आप लोग ये स्नेक गेम भी बना सकते हो, या ये गेम याद है, ये वाला गेम भी आप लोग बना सकते हो रिएक्ट की हेल्प से ही। तो बहुत सारे रिसोर्स मैंने आपको बता दिए सिर्फ गेम गेम के अंदर। इनके अंदर आप लोगों को दिख रहा होगा ज़्यादा बैकएंड की नॉलेज की जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों को सिर्फ फ्रंट एंड आता है, रिएक्ट आपने सीख ली, तो आप लोग मल्टीपल कमाल कमाल की चीज़ें बना सकते हो, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग चीज़ हो जाती है, ठीक है। एक और चीज़ मैं इसके बाद कहूँगा कि जो प्रोजेक्ट आपने बनाए हैं इसको आप लोग Deploy करो, क्योंकि जो डिप्लॉयड प्रोजेक्ट होते हैं ना, वो अगर आप लोगों ने Resume में लिंक डाला हुआ है कि ये मेरा प्रोजेक्ट है, तो कोई भी रिक्रूटर होगा ना, वो लिंक पर डायरेक्टली क्लिक करेगा और देखेगा कि अच्छा यार इस बंदे ने ये चीज़ बनाई है। और अगर आप लोगों ने कोई ऐसा प्रोजेक्ट बनाया हुआ है जिसके ऊपर यूजर्स आ रखे हैं तो, तो वो कमाल की चीज़ आती है। उसके बाद तो मतलब रिक्रूटर को ये होता है कि मुझे इस बंदे से बात करनी है, तो इस टाइप के प्रोजेक्ट बनाने हैं आप लोगों को। Deploy करने के लिए मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं, आप लोग AWS के ऊपर जा सकते हो खुद, या फिर गूगल क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर्स जो होते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एज्योर हो गया, या फिर जो मल्टीपल और चीज़ें आती हैं लाइक हिरोकू, गिटहब के ऊपर भी आप लोग Deploy कर सकते हो। लेकिन एक बहुत ही ईजी चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा, Netlify, इसके ऊपर भी आप लोग जाके अपना प्रोजेक्ट्स को Deploy कर सकते हो और रिएक्ट प्रोजेक्ट्स को Deploy करना बहुत आसान है। इसके ऊपर इसके ऊपर एक वीडियो है, ये एक बहुत कमाल की वीडियो है जिसके अंदर अच्छे से समझा रखा है किस तरीके से आप लोग अपने प्रोजेक्ट्स को Netlify के ऊपर रिएक्ट प्रोजेक्ट्स को बहुत इजीली Deploy कर सकते हो। तो इसका मैं लिंक डाल दूंगा, आप लोग जाके इसको चेकआउट कर सकते हो। प्रोजेक्ट्स बनाते बनाते आप लोग मल्टीपल चीज़ें सीख रहे होते हो। अगर आप लोग को इंडस्ट्री लेवल के प्रोजेक्ट्स बनाने हैं तो उसके लिए एक बहुत ही कमाल के प्लेटफॉर्म की बात करने वाला हूँ, which is Crio.
टेक्निकल इंटरव्यूज और रिक्रूटमेंट प्रोसेस के दौरान प्रोजेक्ट्स की काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है। प्रोजेक्ट्स बनाने से आपकी स्किल्स तो इंप्रूव होती हैं, साथ ही साथ कंपनीज भी आपको इन्हीं के बेसिस पर जज कर रही होती है। तो Crio आपकी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट स्किल को इंप्रूव करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है using their project based learning approach. Crio के पास मल्टीपल इंस्ट्रक्टर्स और वर्ल्ड क्लास मेंटोर्स हैं जो कि मल्टीपल टेक स्टैक तो आपको सिखाते ही हैं, जैसे कि फ्रंट एंड के अंदर, बैक एंड के अंदर, रिएक्ट, नोड, ये सब। इसके अलावा रियल लाइफ प्रोजेक्ट भी बनवाते हैं। Crio के सिक्स मंथ्स के प्रोग्राम के बाद आप लोग मल्टीपल प्रोजेक्ट्स बना चुके होते हो, जैसे कि नेटफ्लिक्स के जैसा ओटीटी प्लेटफॉर्म या फिर जोमेटो के जैसा बैक एंड या फिर एयरबीएनबी के जैसा फ्रंट एंड और भी मल्टीपल प्रोजेक्ट्स। ये प्रोजेक्ट्स बनाने के बाद आप लोगों को real life work like experience मिलता है और साथ ही में ये प्रोजेक्ट्स आपके Resume के शॉर्टलिस्ट होने के चांसेस भी काफी ज्यादा बढ़ा देते हैं। अब Crio के पास ढाई सौ से ज्यादा हायरिंग पार्टनर्स हैं जो कि Crio के डेवलपर्स को डायरेक्टली इंटरव्यू ले रहे होते हैं। यहाँ के डेवलपर्स का एवरेज पैकेज ग्यारह लाख पर एनम है with about 93% success rate to placement. तो अगर आप भी फाइनल ईयर स्टूडेंट हो या फिर आपको प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में स्विच करना है, अभी सर्विस बेस्ड में हो, तो Crio आप लोगों के लिए बहुत ही कमाल का प्लेटफॉर्म रहने वाला है। So apply from the multiple programs offered by Crio and begin your software development journey by using the link in the description box below. और इसी के साथ वीडियो कंटिन्यू करते हैं। अब बात करते हैं सेकंड प्रोजेक्ट की। तो ये प्रोजेक्ट है मूवीज कैटलॉग। आप लोगों को बेसिकली मल्टीपल मूवीज दिख रही होंगी, जैसे नेटफ्लिक्स के ऊपर मूवीज हैं और आप लोगों को उनके कास्ट वगैरह देखने हैं या फिर आप लोगों को जानना है कब रिलीज हो रही है, कब कौन सा एपिसोड आ रहा है, क्या रेटिंग है इसकी, I M D B, Rotten Tomatoes। तो इस टाइप की चीज़ें अगर आप लोगों को दिखानी है यूजर को, तो उसके लिए आप लोग OMDB नाम की एक API है उसका यूज़ कर सकते हो। आप लोग बोलोगे ये डेटा हमारे पास तो है नहीं, तो ये डेटा यार कहीं ना कहीं तो है और उन्होंने एक API बना रखी है। उस API का यूज़ करके आप लोग अपने फ्रंट एंड के अंदर उसको शो कर सकते हो अलग अलग तरीके से। वहाँ पर भी आप लोगों को सिर्फ फ्रंट एंड ही बनाना है, तो यहाँ पर आप लोग APIs कंज्यूम कर रहे होगे तो आप लोग मल्टीपल चीज़ें वहाँ भी सीख रहे होगे। तो यहाँ पर आप लोग एक कैटलॉग बना सकते हो मूवीज़ का, या फिर आप लोग चाहो तो क्रिप्टो करेंसी का ट्रैकर बना सकते हो, आजकल ट्रेंड में है काफी। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को वीडियो अभी तक पसंद आ रही है तो एक बार लाइक कर दो टू अप्रिशिएट दी मेहनत, और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो to get notification for more such amazing content. तो इनके ही अगर आप लोगों ने लिंक्स डाल देना अपने Resume के अंदर तो बहुत ही कमाल की चीज़ होने वाली है, रिक्रूटर्स की आंखों में एकदम से चमकने वाली है वो चीज़। अब आप बोलोगे भैया ये कैसे बना सकते हैं हम, तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं Rapid Api की। यहाँ पर एक्चुअली आप लोगों को मल्टीपल APIs मिल रही होती हैं, किसी भी टाइप की, न्यूज़ की, फाइनेंस की, स्पोर्ट्स की, कोविड की, ट्रांसलेशन की, मल्टीपल सारी सारी APIs आप लोग जाके यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। कुछ फ्री होती हैं, कुछ प्रीमियम होती हैं, कुछ प्रीमियम होती हैं। और OMDB जो हमारी API है इसके लिए आप लोगों का एक फ्री एक्सेस भी मिलता है, ठीक है। इसके अंदर आप लोगों की 1000 हिट्स पर डे की लिमिट होती है। इसके अंदर आप लोगों को बहुत ही इजीली यहाँ पर आपकी API की मिल जाएगी और उसके बाद आप लोग उसका यूज़ कर सकते हो, मल्टीपल डेटा आप लोग निकाल सकते हो उसके अंदर। जैसे मैंने यहाँ पर सर्च किया था नार्निया, तो यहाँ पर देख रहे हो इस तरीके से आप लोगों का पूरा का पूरा मूवी का डेटा मिल गया यहाँ पर। उसके बाद आप लोग इसको यहाँ पर शो कर सकते हो मल्टीपल अलग अलग तरीके से। ये APIs एक्चुअली मल्टीपल चीज़ें प्रोवाइड कर रही होती है आप लोगों को। और अगर आप लोगों को जानना है कि ये मैं कैसे बना सकता हूँ तो उसके लिए मैं रिसोर्स बताता हूँ आपको। अगेन हमें यहाँ पे हेल्प कर रहा होगा फ्री कोड कैंप। यहाँ पर इनके पास एक बहुत ही कमाल का ब्लॉग है जिसके अंदर आप लोग React Movie App बना सकते हो। ये OMDB API ही यूज़ कर रहे हैं, इनके अंदर एक वीडियो भी है यहाँ पर।
42 मिनट्स की वीडियो है जिसके अंदर आप लोग इस टाइप का ऐप बनाना सीख जाओगे, ठीक है। तो काफ़ी कमाल का ऐप है, आप लोग बनाओगे यहाँ पे। इसके अलावा अगर आप लोगों को क्रिप्टो करेंसी का ऐप जानना है कैसे बना सकते हो, तो उसके लिए भी हमारे पास एक बहुत ही कमाल की वीडियो है। ये मुझे एक यूट्यूब चैनल मिला, इसके ऊपर आप लोग सीखोगे किस तरीके से एपीआई कॉल कर सकते हो रिएक्ट के अंदर। इसके अलावा सीएसएस भी आप लोग सीख जाओगे, अगर सीएसएस के अंदर थोड़े कच्चे हो तो बहुत ही कमाल का सीएसएस भी इस वीडियो के अंदर सिखा रखा है, तो डेफिनेटली चेकआउट। और ये दोनों आपके प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं। लेकिन एक बात हमें याद रखनी है कि बनाने के बाद Deploy जरूर करना अपने प्रोजेक्ट्स को, क्योंकि वही आपकी प्रोजेक्ट की वैल्यूज को टेन ट्वेंटी टाइम्स बढ़ा रहे होते हैं यार आपके Resume के अंदर, ठीक है। तो Deploy हमें जरूर करने हैं। इसी के साथ बात करते हैं थर्ड प्रोजेक्ट आइडिया की। ये प्रोजेक्ट है एक मस्ट है for every web designer and web developer. अगर आप लोग एक वेब डेवलपर हो तो आप लोगों के Resume के अंदर पोर्टफोलियो वेबसाइट जरूर होनी चाहिए, ठीक है। आप लोग यहाँ पे शोकेस कर सकते हो अपने खुद के प्रोजेक्ट्स, अपनी खुद की स्किल्स दिखा सकते हो कि देखो मैंने ऐसा एक पोर्टफोलियो वेबसाइट बना रखी है तो मैं आप लोगों के लिए तो क्या ही बना दूंगा। मैं कुछ वीडियो के लिंक डाल दूंगा जहां पर आप लोग देख सकते हो कि इंस्पिरेशन ले सकते हो बेसिकली कि लोग किस टाइप की पोर्टफोलियो वेबसाइट बना रहे होते हैं। और एक वीडियो भी है लामा डेव, ये बहुत ही कमाल का यूट्यूब चैनल है। अगर आप लोगों को रिएक्ट सीखनी है, रिएक्ट या फिर बैकएंड भी सीखनी है, इवन web development के लिए ओवरऑल बहुत कमाल का चैनल है जिसके ऊपर बड़ी बड़ी वीडियोस होती हैं, लेकिन आप लोग मल्टीपल चीज़ें सीख रहे होते हो, ठीक है। इंडस्ट्री स्टैंडर्ड जो कोड होता है वो ये आप लोगों को सिखा रहे होते हैं और इस टाइप का आप लोग अपनी खुद की पोर्टफोलियो वेबसाइट यहाँ पर आके बना सकते हो। तो डेफिनेटली वर्थ चेकिंग आउट और आप लोग मल्टीपल चीज़ें यहाँ से सीख रहे होगे। इसके अलावा एक और वीडियो है जहाँ पर आप लोग देख सकते हो मल्टीपल टाइप के लोगों ने अपने अपने पोर्टफोलियो बना रखे हैं, लेकिन ये आप लोगों की बेसिकली इंस्पिरेशन लेने के लिए है। या आप लोग यहाँ से ये देख सकते हो कि लोग क्या क्या टाइप की क्रेजी चीज़ें कर रहे हैं। इसी के साथ बात करते हैं फोर्थ प्रोजेक्ट आइडिया की। ये प्रोजेक्ट थोड़ा यूनिक है, Chrome Extension Development. काफी लोगों को पता नहीं होता कि हम लोग Chrome एक्सटेंशन डेवलप भी कर सकते हैं अगर आप लोगों को बेसिक Beginners लेवल भी web development आती है तो। इसके ऊपर मैंने एक कमाल की वीडियो बना रखी है, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। इसके ऊपर आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी आया था और आप लोगों ने, काफ़ी लोगों ने इसके ऊपर Linkedin के ऊपर सेम बनाने का ट्राई किया था, उसको फिर आप लोग नेक्स्ट लेवल पर लेके भी गए थे और काफ़ी लोग तो मल्टीपल कमाल कमाल की क्रोम एक्सटेंशन बना पाए थे इसके बाद। तो इसके अंदर मैं कुछ प्रोजेक्ट्स आइडियाज आप लोगों को देता हूँ कि कलर पिकर बनाने का ट्राई करो, या फिर जैसे मैंने यहाँ पर बताया हुआ है एक रैंडम जोक ये लेके आती है क्रोम एक्सटेंशन बेसिकली, तो ये आप लोग बना सकते हो। इसी के साथ बात करते हैं फिफ्थ प्रोजेक्ट आइडिया की। ये थोड़ा इंटरमीडिएट टू एडवांस जा रहे हैं यहाँ पर हम इस प्रोजेक्ट के अंदर। This is the e commerce website. इसके अंदर आप लोग चाहो तो खुद के बहुत ही बेसिक Beginners लेवल के क्रड ऑपरेशन करने वाली वेबसाइट बना सकते हो, जहां पर आप लोगों ने लिस्ट कर रखे मल्टीपल आइटम्स, यूजर उनको कार्ट में ऐड कर सकता है, उसके बाद चेकआउट कर सकता है। या फिर आप लोग चाहो तो थोड़ा नेक्स्ट लेवल पे ले आ सकते हो इस गेम को, बैकएंड भी बनाओ इसके अंदर, ठीक है। बैकएंड बनाओ, यूजर आ रहा है वेबसाइट के ऊपर, आप लोग उसके ऊपर एक्चुअल प्रोडक्ट डालने का ट्राई कर सकते हो। वो प्रोडक्ट आप लोग इसके अंदर फिर शॉपिफाई इंटीग्रेट कर सकते हो, आप लोग इसके अंदर स्ट्राइप इंटीग्रेट कर सकते हो पैसे लेने के लिए। आप लोग मल्टीपल चीज़ें यहाँ पर कर सकते हो और पूरा का पूरा फुल्ली फ्लेजेड एक front end to back end platform बना सकते हो ई कॉमर्स वेबसाइट का। इसको आप लोगों को Deploy तो करना ही है। अगर आप लोगों ने ये चीज़ Deploy कर दी ना, जिसके ऊपर यूजर है, जिसके ऊपर, जिस ऐप के ऊपर एक्चुअल यूजर है ना, उसको अगर आप लोगों ने Deploy कर दिया तो उससे कमाल की चीज़ किसी रिक्रूटर के लिए नहीं होती। हर रिक्रूटर चाहता है कि मुझे इससे तो ज़रूर बात करनी है, इसने क्या किया, इसकी क्या थॉट प्रोसेस थी, ये क्या चाहता है करना लाइफ में।
तो ऐसा कुछ अगर आप लोगों ने बना दिया तो वो कमाल की चीज़ हो जाती है। तो भैया बनाना कैसे, अभी हम बिगनर है, हमें रिएक्ट नहीं आती, हम किस तरीके से ये वेबसाइट बना सकते हैं। तो अगेन ये यूट्यूब चैनल लामा डेव बहुत ही कमाल का है, इसके ऊपर आप लोग देखो, यहाँ पर तीन वीडियोस हैं। एक में आप लोगों का रिएक्ट फ्रंट एंड बना रखा है इन्होंने कि पूरा का पूरा फ्रंट एंड कैसा दिखने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट के अंदर इन्होंने पूरा का पूरा इसका बैक एंड भी बना रखा है। तो आप लोगों के सारे सारे प्रोडक्ट किस तरीके से डालने हैं, यूजर ऑथेंटिकेशन कैसे करना है, सारी की सारी चीज़ें, इवन स्ट्राइप भी इंटीग्रेट करा रखा है इसके अंदर इन्होंने। और उसके बाद इन दोनों को अच्छे से इंटीग्रेट करके पूरा फुली फ्लेजेड एक प्लेटफॉर्म भी यहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है। तो एक बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप लोग हो सकता है इतना बड़ा ना बनाने का ट्राई करो, हो सकता है इसका एक छोटा सा पीस बनाने का ट्राई करो, लेकिन आप लोगों के लिए एक बहुत ही कमाल का प्रोजेक्ट ये हो जाता है। तो यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो है आप लोगों की MERN stack, basically MERN, M E R N, MongoDB, Express, React and Node JS. ये अगर आप लोग सीख लेते हो तो आप लोग एक फुल स्टैक डेवलपर बन जाते हो। तो आप लोग इसके बाद मल्टीपल और भी different different kind of projects बना सकते हो, जो आप लोगों के दिमाग में आइडियाज थे उनको आप लोग रियलिटी में कन्वर्ट कर सकते हो आफ्टर लर्निंग ऑल दिस। तो ये तीन वीडियोस हैं, इसकी हेल्प से आप लोग सीख जाओगे टेक्नोलॉजी अच्छे से। तो अब बात कर लेते हैं sixth and final project idea की। ये प्रोजेक्ट आप लोगों का बेसिकली कम्युनिटी ड्रिवन एप्लीकेशन होगा। इसके अंदर लोग ही डाल रहे होंगे कंटेंट, यूजर जनरेटेड कंटेंट होता है बेसिकली। दो टाइप के कंटेंट होता है, एक तो पार्टनर जनरेटेड कंटेंट, एक होता है यूजर जनरेटेड कंटेंट, जहां पर यूजर ही कंटेंट डाल रहा है, यूजर ही उसको बढ़ावा दे रहे हैं, यूजर इसको लाइक कर रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं, और आपने बस एक प्लेटफॉर्म बना दिया, उसके बाद यूजर ही उसको ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। इसे हम कहते हैं कम्युनिटी ड्रिवन। इसके अंदर मल्टीपल आप लोगों के आइडियाज हो सकते हैं, जैसे कि आप लोगों का सोशल मीडिया एप्लीकेशन बनाते हैं जहां पर यूजर ही डाल रहे हैं और यूजर ही इसको ग्रो कर रहा है। इसके अलावा जहां पर आप लोग रेट कर सकते हो अपनी खुद की प्रोफाइल पिक्चर्स को, या फिर थंबनेल्स को यहाँ पर रेट कर सकते हो कि कौन सा थंबनेल ऊपर है कौन सा नीचे है। न्यूज़ वगैरह यूजर डाल सकता है, कोई भी अपनी फीड डाल सकता है, एक छोटा माइक्रो ब्लॉगिंग कर सकता है, यहाँ पर आप लोगों का एक Twitter हो गया। तो मल्टीपल टाइप के प्रोजेक्ट्स यहाँ पर हो जाते हैं और बेसिकली थोड़ा एडवांस चले जाता है ये, क्योंकि यहाँ पर आप लोग यूज़र को भी हैंडल कर रहे हो तो पूरा ऑथेंटिकेशन, ऑथराइजेशन सब आ जाता है। उसके बाद कंटेंट को भी आप लोग मैनेज कर रहे हो तो वहाँ पर कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम भी आ जाता है, और पूरा फ्रंट एंड और बैक एंड बना रहे हो तो एक अपने आप में ही काफ़ी कमाल का प्लेटफॉर्म हो जाता है ये, ठीक है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को कोई रिसोर्स नहीं दे रहा यहाँ पर, क्योंकि जितना भी मैंने आपको अभी तक बताया है ना, अगर उतने आप लोगों ने बना लिए तो उसके बाद ये बनाना आप लोगों के लिए एक पीस ऑफ केक होने वाला है। अगर आप लोग डायरेक्टली इसके अंदर मूव करोगे तो बहुत ही एडवांस लेवल का प्रोजेक्ट है ये। ये अगर आप लोगों ने बना दिया और ये अगर आप लोगों ने अपने Resume में डाल दिया ना, तो उसके बाद तो मतलब ये है कि शॉर्टलिस्ट तो पक्का करना ही है, मुझे इस बंदे से पक्का बात करनी है। मैंने खुद ऐसा देखा हुआ है अपनी कंपनीज के अंदर कि ऐसे लोग प्रोजेक्ट्स बना के आ जाते हैं जिनके बाद उनसे बात करने के लिए just for the sake of talking to that guy हम उसको शॉर्टलिस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। ऐसा अर्बन क्लैप में काफ़ी किया है। तो डेफिनेटली ये इस टाइप के प्रोजेक्ट्स आप लोग बनाओ। मैंने आप लोगों को मल्टीपल आइडियाज दिया आज की वीडियो में, ठीक है, 6 आइडियाज टू बी प्रिसाइज। और इसके अंदर आइडियाज के अंदर भी मैंने मल्टीपल प्रोजेक्ट्स आप लोगों को बताए हैं और हर प्रोजेक्ट अपने आप में यूनिक है। कुछ के अंदर आप लोगों को सिर्फ बेसिक नॉलेज होगी web development की तो भी आप लोग कर लोगे, कुछ के अंदर आप लोगों को रिएक्ट सीखना है, कुछ के अंदर आप लोगों को बैकएंड सीखना है। मैं आप लोगों को बहुत ज़्यादा रिकमेंड करूँगा कि आप लोग रिएक्ट सीखो। अगर आप लोग मुझे बोलोगे तो मैं एक रिएक्ट इन वन वीडियो बनाने का ट्राई करूँगा, जहाँ पर मैं आप लोगों को बेसिक टू एडवांस रिएक्ट के सारे सारे कंपोनेंट्स बता दूंगा किस तरीके से कैसे रिएक्ट काम करती है। उसके बाद आप लोग फिर उसे फर्दर ले आ सकते हो अपनी रिएक्ट की लर्निंग को, ठीक है। तो डेफिनेटली मेक these projects, अपने Resume के शॉर्टलिस्ट होने के चांसेस को बढ़ाओ। इसके साथ ही मुझे बताना कौन सा वाला प्रोजेक्ट आप लोग बनाने का सोच रहे हो। इसी के साथ ही अगर अभी तक आप लोग बने हुए तो जरूर लाइक किए बिना मत जाना, चैनल को करना सब्सक्राइब अगर नहीं हो तो। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ चलते हैं, बाय बाय।